इतना उचा कि मैं जीवित रहने की स्थिती में भी मैं इससे उचा नहीं उचा था मेरे हस्ते हस्ते फासी पर चड़ने की सूरत में देश की माताएं अपने बच्चे के लिए भगत सिंग बनने की उमीद करेंगी इससे आजादी के लिए चांद देने वालों के तादाद इतनी बढ़ जाएगी कि क्रांती को रोकना नामुम्किन हो जाएगा आज मुझे खुद पर गर्व है अब मुझे बड़ी बेताबी से उस अंतिम परिक्षा का इंतिजार है काम नहें कि ये और नजदीक आ जाए ये लाइने मेरी नहीं है ये भगत सिंग के उस खतकी है जो उन्होंने अपनी फासी से ठीक पहले लिखा था हमारे देश के नाव, देश वासियो के नाव नमस्कार, मैं हूँ प्यूश और आप देख रहे हैं दचोपाल आज 23 मार्च, यानि शहीद दिवस है 23 मार्च 1931 को भगत सिंग, सुकदेव और राजगुरू को पंजाब इस्थित लाहोर जेल में फासी दे दी गई थी इन तीनों को सांसत में बम से हमला करने के जुर्म में फासी के सजा सुनाई गई थी बम हमले के साथ साथ और भी अलगलग तरह के आरोप के आधार पर इन तीनों को गिरफतार किया गया था और इनको 24 मार्च को फासी पर चढ़ाने की सजा सुनाई गई थी जैसी पूरे देश में इस बात का पता चला, चारो तरफ भगावत की लहर दोड़ पड़ी और पूरे देश में सभी लोग लाहोर जेल की तरफ बढ़ने लगे अंग्रेजों ने जब देखा तो उन्हें डर पैदा हो गया कि कहीं क्रांतिकारी भगत सिंग, सुकदेव और राजगुरू को छुडाने ना आ जाए इस डर से ही अंग्रेजों ने इन तीनों को छुपके से एक दिन पहले ही फासी पर चड़ा दिया और इसी वज़ा से 23 मार्च को हम शहीर दीवस के रूप में मनाते हैं लेकिन उस समय के कुछ क्रांतिकारी वर्ग के लोगों ने जो सुकदेव, राजगुरू और भगत सिंग के साथ रहते थे इस फासी का जिम्मेदार महत्मा गांधी को बताया जी हैं आपने बिल्कुल सही सुना, कुछ वर्ग के लोग आज भी इन मुद्दों पर बात उठाते हैं कि महत्मा गांधी चाहते तो उन तीनों को फासी से बचाया जा सकता था ऐसा क्यों कहा जा रहा है या ये आरोप क्यों लगाया जा रहा है गांधी जी पर आईए आपको बताते हैं असल में 5 मार्च 1931 को गांधी एर्विन पैक्ट हुआ था जिसके तहट महत्मा गांधी और एर्विन के बीच एक समझोता किया गया था जिसमें कुछ मुद्दे रखे गए थे पहला मुद्दा था कि सभी राजनितिक कैदियों को रिहा कर दिया जाए दूसरे मुद्दे में कहा गया था कि समुद्र किनारे रहने वाले को नमग बनाने की छूट दे दी जाए और तीसरी बात ये थी कि जिन लोगों के संपत्ती जब्त की गई है उनको वापस लोटा जाए और चोथे नमबर की बात में कहा गया था कि गांधी जी दुवारा किये गया अंदोलन को स्थगित किया जाए जिससे बिटिश सरकार को कोई भी नुकसान ना पहुचे पर महत्मा गांधी कभी नहीं जाते थे कि उनके मुव्मेंट को रोका जाए या स्थगित किया लेकिन उस समय अपनी बातों को मनवाने के लिए गांधी ने ये बात मान ली ये तो हुई गांधी इर्विन पैक्ट की बात अब जो क्रांतिकारी लोग थे उनका कहना था कि जब संजोते में सभी राजनितिक क्याजिय को छुडाने की बात की गई तो भगत सिंग सुखद और राजगुरु को छुडाया सकता था कुछ जानकारों का तो ये भी कहना है कि जब आजादी के अंदोलन के समय गांधी और भगत सिंग आजादी के लिए अपने अपने तरीके से लड़ रही थे तब लोगों में भगत सिंग की क्रांति को लेकर जादा जोश था मतलब देखा जाए तो गांधी के मुकाबले भगत सिंग जादा चर्थित थे जिस वज़ा से गांधी को भगत सिंग बिलकुल परसन नहीं थे या यूं कहिए कि कही न कही जल की भावना भगत सिंग के प्रतिक गांधी जी के मन में आ चुकी थी क्योंकि गांधी जी की अहिंसा पर चलनी की अफधारना थी और भगस सिंग की आक्रोश और जोश से भरी हुई क्रांती की और फिर भगस सिंग की फासी और गांधी इर्विन पैक्ट दोनों में महज 18 दिन का गया था फिर क्यों नहीं छुडाया गया जिसके बाद समूचे भारत में अंग्रेज भारत छोड के खिलाफ हूँ लेकिन एक बार समझोते पर हस्ताक्षर के बाद मैं कुछ नहीं कर सका था लेकिन फिर भी 23 मार्च को मैंने एक पत्र अंग्रेजी सरकार को लिखा था जिसमें मैंने अपने दिल की सभी बाते कह डाली थी लेकिन गांधी जी के पत्र वाली बात कितनी सच् लेकिन सवाल आज भी लोगों के बीच खड़ा हुआ है जिसका कोई जवाब किसी के पास नहीं है लेकिन भगत सिंग ने फासी पर चड़ने से पहले इनकलाब जिंदाबाद का नारा लगाते हुए देश वाजियों से अपील करते हुए कहा था कि मैं मानकर चल रहा हूँ क कि आप वास्तों में ऐसा ही चाहते थे अब आप सिर्फ अपने बारे में सोचना बंद करें रतिगत आराम वाले सपने छोड़ दे हमें इंच इंच आगे बढ़ना है इसके लिए असम्य सहस और दड़ता की जरूरत है कोई भी मुश्किल आपको रास्त से दिगाए नहीं क इसी विश्वास घाट से आपका दिल ना तूटे पीडा और बलिदान से गुजर कर आपको विजय प्राप्त हूँ और जब भगत सिंग राजगुरो और सुकदेव से उनकी आखरी इच्छा पूशी गई तो उन तीनों ने एक ही आवाज में कहा कि हम तीनों आपस में गल शान से पांसी के फंदे को चूमा और गर्व से देश के लिए अपना बलिदान दिया था